हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका Interview Classes में। बात करेंगे अपने क्लास नाइन्थ के इंग्लिश के सिलेबस के बारे में। इससे पहले एक वीडियो हमने अपलोड किया है जिसमें ये बताया कि आपकी इंग्लिश की जो दोनों बुक्स हैं उसमें से कितने चैप्टर डिलीट हुए हैं। तो वो वीडियो और बाकी सभी सब्जेक्ट, चाहे आपके हिंदी हो, इंग्लिश हो, मैथ्स हो, सामाजिक हो, संस्कृत हो, विज्ञान हो, सभी में, जैसे विज्ञान में चैप्टर भी डिलीट हुए हैं, बीच में से भी टॉपिक डिलीट हुए हैं, गणित में प्रश्नावली पूरी भी डिलीट हुई, बीच में से क्वेश्चन भी डिलीट हुए हैं, वो सारे वीडियोस आपको यहाँ बेहतरीन ढंग से समझाया हुआ है। आप बिल्कुल मिस मत करिएगा, यहाँ पे जाके वीडियो देखिए। नीचे डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट बनी हुई है, उस प्लेलिस्ट में सारे वीडियोस पड़े हैं सब्जेक्ट वाइज, वहाँ जाके देखिए ताकि आपको ये पता लग जाए कि आपको गणित हो गई, सामाजिक हो गई, आपके विज्ञान हो गई, उसमें क्या-क्या टॉपिक डिलीट हुए हैं, एकदम पता लग जाएगा। ठीक है, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे अपने जो वार्षिक परीक्षा होने वाली है और अर्धवार्षिक में भी टॉपिक यही रहेंगे, सिर्फ मार्क्स कम हो जाएंगे और कुछ नहीं होगा। ठीक है ना, तो किस प्रकार से आपका पेपर आने वाला है उसके बारे में। इससे पहले चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि आपको यहाँ पे बेहतरीन कंटेंट मिलेगा। और हाँ, अभी जो 2023 में आपके नाइन्थ क्लास की वार्षिक परीक्षा हुई थी तो उसके पेपर सारे अपलोडेड है, क्योंकि जिला परीक्षा योजना के तहत सभी परीक्षाओं में पेपर है ना थोड़ा-थोड़ा अलग आता है, तो उसी हिसाब से सारे कम से कम यहाँ 10 से 15 आपको हर सब्जेक्ट के, सभी सब्जेक्ट के 10 से 15 पेपर अपलोडेड हैं और वैसा ही पेपर आपको बोर्ड में देखने को मिलेगा, तो उनसे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। और जैसे ही आपके एग्जाम होंगे आपको यहाँ खूब सारे पेपर मिलेंगे प्रैक्टिस के लिए। ठीक है ना, तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अब देखते हैं आपके मार्क्स कैसे होंगे। रीडिंग रहेगी 20 नंबर की, ठीक है, अर्धवार्षिक में ये कम हो जाएगी, यहाँ से 15 नंबर की हो जाएगी ऐसा, ठीक है ना। राइटिंग रहेगी 18 नंबर की, ग्रामर होगी 12 नंबर की, टेक्स्ट बुक बीहाइव है अपनी किताब वो 35 की है और मोमेंट्स है ये 15 नंबर की है। अब इसमें से सवाल कैसे पूछे जाएंगे वो देखते हैं, ठीक है ना। ये टोटल अपने 100 मार्क्स हो गए, ठीक है। अब देखिए अपने जो रीडिंग है ना उसमें दो पैसेज हमसे पूछेंगे, बड़े शानदार ढंग से समझाऊंगा, दिक्कत होगी नहीं। देखिएगा कैसे कि दो पैसेज आएंगे, दोनों अनसीन पैसेज होंगे। कॉम्प्रिहेंशन का मतलब होता है समझने की क्षमता, ये चेक करेंगे कि हम कितना समझ पा रहे हैं। 400 शब्दों में होंगे दोनों मिला के, ठीक है। जैसे देखिए पैसेज पहला होगा 200 शब्द होंगे लगभग, दूसरे में भी 200 शब्द होंगे, टोटल 400 शब्द होंगे, दोनों अनसीन होंगे। कहने का मतलब आपकी दोनों बुक्स में से नहीं होंगे, ठीक है ना, उसके अलावा कहीं से भी आ सकता है, ठीक है। फिर बोला है पहला पैसेज होगा, इसमें 10 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आएंगे। ओहो भाई क्या बात है, मतलब आपको पैसेज पढ़ना और A B C D option जो करेक्ट है वो चूज करना है, 10 के 10 सवाल, और यहाँ मिल जाएंगे आपको 10 नंबर, ठीक है ना, ठीक है। अब दूसरा भी 10 नंबर का है, लेकिन इसमें क्या होगा कि आपके 10 क्वेश्चन होंगे, वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन होंगे, ठीक है ना। शॉर्ट टाइप क्वेश्चन कहने का मतलब आपको एक लाइन में एक शब्द में उत्तर देना पड़ेगा। जैसे ऊपर वाले पैसेज में हमने किया था 10 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन थे ना, जिसमें दो क्वेश्चन तो आपको वोकैब टेस्ट करने के मिलेंगे। कहने का मतलब एक में आपको सिमिलर वर्ड ढूंढना है, एक में आपको अपोजिट वर्ड ढूंढना है। टेंथ में भी बिल्कुल ऐसा ही होता है, इसलिए ये नाइन्थ से प्रैक्टिस करवा दी जाती है, ठीक है ना। तो क्या रहेगा, एक सिमिलर वर्ड ढूंढना है, एक अपोजिट वर्ड ढूंढना है।
फिर देखिए दूसरे पैसेज में भी 200 शब्द होंगे, 10 सवाल आएंगे, वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन आएंगे, ठीक है ना। फिर देखिए राइटिंग स्किल में क्या होगा, देखिए ये 18 नंबर का होगा अपने राइटिंग पोर्शन, ठीक है। इसमें कैसा होगा कि लेटर मिलेगा आपको देखने के लिए, 6 नंबर का होगा। अब लेटर तीन टाइप के आपको देखने को मिल सकते हैं, एक फॉर्मल, ठीक है ना, इनफॉर्मल, फॉर्मल और ईमेल, ठीक है। क्योंकि दो टाइप के तो लेटर हो गए, एक अपने ईमेल रहेगा। अब इसमें कई बार कंफ्यूजन होता है कि दोनों ही आपको लेटर देखने को मिल सकते हैं, या एक लेटर आपको एक लेटर और एक ईमेल ये भी मिल सकता है, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। या तो आपको एक लेटर मिल जाएगा या ईमेल, ये कॉम्बिनेशन बहुत बार पूछा गया है। तो आपको ईमेल बहुत ही अच्छे से तैयार कर लेना, इंपॉर्टेंट ईमेल्स आपको यहाँ पे इस चैनल पे मिल जाएंगे, ग्रामर जितनी भी नाइन्थ की है सारी मिल जाएगी, ठीक है ना, तो बेफिक्र रहिएगा उसके बारे में। तो ईमेल जो है आपको अच्छे से तैयार कर लेना। ईमेल किसके लिए, प्रिंसिपल ऑफ द स्कूल के लिए हो सकता है, एडिटर के लिए हो सकता है, न्यूज़पेपर मैगजीन के एडिटर के लिए, ठीक है ना। और इनफॉर्मल लेटर होगा वो पर्सनल हो सकता है, फैमिली फ्रेंड को लिखने को बोल सकते हैं, या फॉर्मल लेटर होगा editor, the principal of the school, of a school, ठीक है ना, ये पूछा जा सकता है हमसे, ठीक है। ये कितने नंबर का होगा, 6 नंबर का। उसके बाद में आएगा शॉर्ट पैराग्राफ, मतलब स्पीच और डिबेट टाइप। इसमें क्या होगा, आपको आउटलाइन दे देंगे और आपको दो देंगे ऑप्शन, दोनों में से आपको एक करना और शब्द सीमा रखनी है इसकी 80 से 100 शब्दों में, ठीक है ना। इसकी भी, अ, जो अपना थर्ड पॉइंट रहेगा ये भी 6 नंबर का है, तीनों ही 6-6 नंबर के ही है, ठीक है ना। इसमें क्या होगा, टास्क लिखना होगा या डायलॉग या स्टोरी, आपको स्टोरी भी या एक कोई डायलॉग दे देंगे, ठीक है ना, कि डायलॉग राइटिंग करिए, नहीं तो स्टोरी दे देंगे और स्टोरी फिर आपको पूरी करनी पड़ेगी, आउटलाइन मिलेगी, इसमें हिंट मिलेंगे, ठीक है, हिंट बोला हुआ तो हिंट मिलेंगे, और वो रहेगी लिमिट रहेगी 8 से 10 लाइनें, ठीक है ना, 80 से 100 शब्द है मतलब 8 से 10 लाइनें, ठीक है। इसके बाद आता अपने ग्रामर पोर्शन, ये अपने चैनल पे आपको बड़े शानदार ढंग से मिलेगा, कोई चिंता की बात नहीं, ठीक है ना। टेंसेज, ये आपके होंगे 4 नंबर के टेंसेज, ठीक है ना। आपको तो बस इस चैनल पे अपलोडेड एक वीडियो देखना, ये 4 नंबर आपके उस एक मतलब वीडियो से बाहर ही नहीं आ सकते, ठीक है। फिर रिलेटिव प्रोनाउन होगा 2 नंबर का, शानदार, ठीक है ना। डिटरमाइनर्स होगा आपके 3 नंबर का, प्रीपोजिशन होगा 3 नंबर का। ये 4 आपके ग्रामर के टॉपिक है और ये टॉपिक तो मतलब बड़े शानदार ढंग से आपको इस चैनल पे वीडियो मिलेंगे, ठीक है। अगला देखते हैं हम, अगला अपने टेक्स्ट बुक आ जाती है। अब इसमें क्या होगा समझिएगा, आपको एक पैसेज करना होगा, ठीक है ना, 200 शब्दों का होगा और 8 नंबर का वो होगा, ठीक है ना, वो भी आपके बुक से होगा। ये वाला पैसेज जो 8 नंबर का आएगा ये आपकी किताब से आएगा, ठीक है। उसके बाद में 3 शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन होंगे, 4 में से आपको कोई 3 करने होंगे, ठीक है। और शब्द सीमा है 20 से 30 शब्द, फिर है लॉन्ग, अच्छा नंबर कितने होंगे, छः नंबर के होंगे, ठीक है। तीन सवाल मतलब दो दो नंबर के तीन सवाल आएंगे, करने होंगे, आएंगे तो चार, करने होंगे आपको तीन, ठीक है। फिर है one long answer type question out of two around eighty word, मतलब दो बड़े बड़े क्वेश्चन मिलेंगे आपको, उन दोनों में से एक क्वेश्चन अटेम्प्ट करना, आठ लाइनों में उत्तर देना, पाँच नंबर आपको मिल जाएंगे, ठीक है। ये अपने बीहाइव की बात कर रहे हैं, वो भी प्रोज सेक्शन। प्रोज का मतलब होता है जो स्टोरी वाला पार्ट होता है ना, जिसमें कहानियाँ वगैरह हैं, वो वाला हिस्सा, ठीक है। पोइट्री मतलब जो पोइम्स वाला हिस्सा, ये तेरह नंबर का रहेगा, ठीक है। इसमें लास्ट वाला क्वेश्चन क्या है, दो क्वेश्चन मिलेंगे, दो में से एक करना होगा आपको और वो रहेगा तीन नंबर का और आपको चालीस शब्दों में उसका आंसर देना होगा, ठीक है। अगला पोइट्री के अंदर क्या होगा, मतलब जो आपके बीहाइव के अंदर जो पोइट पोइम्स है ना, वो भी बड़े शानदार ढंग से आपको यहाँ मिल जाएगी। तो उन पोइम्स को आपको कैसे डील करना वो देखिए। आपको पोइट्री मिलेगी एक, ठीक है ना, टू क्वेश्चन मिलेंगे आपके पोएम से, दो क्वेश्चन आपको मिलेंगे, आपको एक क्वेश्चन करना है, चार नंबर का रहेगा, ठीक है। फिर आपको तीन क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक है, उनमें से आपको दो करने होंगे और वो भी आपके कितने, चार नंबर के हैं, ठीक है। Two out of three short answer type question, ठीक है ना। अगला है one out of two long, मतलब दो बड़े बड़े क्वेश्चन मिलेंगे और आपको एक अटेम्प्ट करना है और ये रहेगा आपके पाँच नंबर का। ये अपने बीहाइव पोइट्री और प्रोज दोनों हो गए। उसके बाद अपनी जो सप्लीमेंट्री रीडर है मोमेंट्स, उसको देखिए, उसमें अपने को एक बड़ा क्वेश्चन मिलेगा करने को, ठीक है ना, रहेंगे तो दो, दो में से अपने को एक करना होगा। फिर आपको दो छोटे क्वेश्चन मिलेंगे, दो नहीं, यहाँ पे अपने को मिलेंगे चार शॉर्ट, ठीक है ना, आप, आपको करने सिर्फ दो ही है, ये बड़ा अच्छा है, मतलब चार क्वेश्चन मिलेंगे उनमें से कोई अपने को दो करने हैं और तीन तीन नंबर के वो क्वेश्चन होंगे। और चार क्वेश्चन आपको इसके मिलेंगे multiple choice question, testing factual aspect of the lesson. कहने का मतलब आपको लेसन बड़े अच्छे से पढ़ने हैं, क्योंकि आपके बुक में से चार ऑप्शन बेस्ड क्वेश्चन आएंगे चार नंबर के पूरी बुक से, ठीक है ना। तो ताकि आपको क्या चेक कर सके, ताकि आप फैक्चुअल मतलब आप कितना याद रख पाते हैं वो, ठीक है ना। तो इस प्रकार से आपका पेपर पैटर्न रहने वाला है। बाकी सारे वीडियोस हैं, आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं, नहीं तो वीडियो एंड होगा तो यहाँ आपको प्लेलिस्ट वगैरह वीडियोस वगैरह मिलेंगे, आप यहाँ से भी देख सकते हैं। और अपनी तैयारी को मजबूत करिए। इंग्लिश के जितने भी टॉपिक्स हैं लगभग वो आपको यहाँ पे सारे मिल जाएंगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, जितने भी सब्जेक्ट है सबकी वीडियोस अपलोडेड है, ठीक है। जय हिंद, जय भारत।